So what's up guys, first of all welcome to our channel helphaibeta.
नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए General knowledge के उन क्वेश्चन को लाए हैं जो विगत वर्षों में कई एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और आगे भी इनकी पूछे जाने की बहुत अधिक संभावनाएं हैं। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन फर्स्ट है, किस नदी का उद्गम भारत से बाहर है? ऑप्शन है गंगा, ब्रह्मपुत्र, सतलुज या फिर यमुना। तो दोस्तों वीडियो में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं हर क्वेश्चन का answer गेस करने के लिए आपको तीन सेकंड का समय दिया जाएगा। तो इस क्वेश्चन के लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका answer होगा ऑप्शन नंबर दो ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थान भारत से बाहर है। क्वेश्चन सेकंड है, रियो ओलंपिक में भारत की ओर से महिला कुश्ती में पहला कांस्य पदक जीतने वाली खिलाड़ी कौन थी? इसका answer होगा ऑप्शन नंबर एक साक्षी मलिक। रियो ओलंपिक में भारत की ओर से महिला कुश्ती में पहला कांस्य पदक जीतने वाली खिलाड़ी साक्षी मलिक थी। क्वेश्चन थर्ड है, मणिपुर के राज्यपाल का क्या नाम है? answer होगा ऑप्शन नंबर तीन नजमा हेपतुल्ला। मणिपुर के राज्यपाल का नाम नजमा हेपतुल्ला है। क्वेश्चन फोर है, भारत की ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली जिम्नास्ट खिलाड़ी का नाम क्या था? answer होगा ऑप्शन नंबर एक दीपा कर्माकर। भारत की ओलंपिक खेलों में भाग लेने वाली जिम्नास्ट खिलाड़ी दीपा कर्माकर थी। क्वेश्चन फाइव है, अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री का क्या नाम है? answer होगा ऑप्शन नंबर चार सर्बानंद सोनोवाल। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल है। क्वेश्चन सिक्स है, दुनिया की पहली रोबोट कौन सी है जिसे नागरिकता भी प्राप्त है? answer होगा ऑप्शन नंबर एक सोफिया। दुनिया की पहली रोबोट सोफिया है और उसे सऊदी अरब की नागरिकता भी प्राप्त है। क्वेश्चन सेवन है, इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का क्या नाम है? answer होगा ऑप्शन नंबर दो थेरेसा मे। इंग्लैंड के प्रधानमंत्री का नाम थेरेसा मे है। क्वेश्चन एट है, 2016 अजलान शाह कप किस देश ने जीता था? answer होगा ऑप्शन नंबर एक ऑस्ट्रेलिया ने। 2016 का अजलान शाह कप ऑस्ट्रेलिया देश ने जीता था। क्वेश्चन नाइन है, अठारहवीं एशियन खेलें किस वर्ष में आयोजित हुई थी?
answer होगा ऑप्शन नंबर चार 2018 में। अठारहवीं एशियन खेलें 2018 में आयोजित हुई थी। क्वेश्चन टेन है, टेलीफोन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? इसका answer होगा ऑप्शन नंबर दो, ग्राहम बेल। टेलीफोन का आविष्कार ग्राहम बेल के द्वारा किया गया था। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल पर स्टडी से रिलेटेड कंटेंट हमेशा प्रोवाइड किया जाता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे कि आपको आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए हम मिलते हैं आपसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.